हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम फरहान खान। जैसे कि आपको पता है JOSAA की काउंसलिंग का शेड्यूल आ चुका है। मैं उस शेड्यूल को आपको समझाने के लिए आया हूँ। बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। आप इस शेड्यूल को समझ लें काउंसलिंग के स्टार्ट करने से पहले, वरना कोई गलती कर बैठेंगे जिससे कि आपकी सीट मुश्किल में पड़ सकती है। मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। मैं वीडियो को स्टार्ट करने से मैं आप पहले आपको बता दूँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे कि हम किसी भी काउंसलिंग वगैरह, कोई भी इंजीनियरिंग कॉलेज से रिलेटेड कोई भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचे। चलो मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। देखिएगा आपका सितंबर पंद्रह सितंबर पंद्रह को joint apex board declare JEE main rank, ठीक है, यानी कि पंद्रह सितंबर को आपकी जेईई मेन रैंक डिक्लेयर हो चुकी थी, ठीक है। और देखिएगा पंद्रह अक्टूबर को दस बजे आपका जेईई एडवांस का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और सोलह अक्टूबर से आपकी दस बजे से, देखिए सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस दस बजे से आपकी candidate registration choice filling for academic programme under JoSAA starts. Candidate who qualify A A T can be can fill their A A T specific choice starting from twenty two October after declaration of A T result. चलो हम बात करेंगे ओनली JOSAA की। JOSAA की जो चॉइस फिलिंग और रजिस्ट्रेशन आपका सोलह अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। सोलह अक्टूबर को आप सब लोग अपना रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। बाईस October display of mock seat allocation first based on the choice filled in candidate as on इक्कीस तारीख तक जो आप अपनी चॉइस फिलिंग करेंगे, इक्कीस तारीख तक जो आप अपनी चॉइस फिलिंग करेंगे वो बाईस तारीख को आपको डिस्प्ले कराई जाएगी, मतलब display of mock seat allocation, ठीक है। चौबीस अक्टूबर को देखिएगा display of mock seat allocation to, ठीक है, to based on choice filled in by candidate on तेईस अक्टूबर। तेईस अक्टूबर तक, मतलब तेईस अक्टूबर तक जो आप चॉइस फिलिंग करेंगे उसकी जो डिस्प्ले मॉक सीट एलोकेशन का जो डिस्प्ले होगा वो चौबीस अक्टूबर को होगा, ठीक है। उसमें मतलब एलोकेशन मतलब डिस्प्ले क्या होगा, ये होगा कि आपको इतनी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिल सकता है, ये सब बताया जाएगा उसमें, ठीक है। आप अच्छे से देखिएगा। और देखेंगे छब्बीस अक्टूबर को आपका reconciliation of data verification and validation of allocated seat, ठीक है, आपका ये होगा छब्बीस अक्टूबर को। और सत्ताईस अक्टूबर को आपका सीट एलोकेशन राउंड वन, सीट मतलब राउंड वन का सीट एलोकेशन होगा कब? सत्ताईस अक्टूबर को, ठीक है। अब बात करेंगे सत्ताईस अक्टूबर के और तीस अक्टूबर के बीच में आपकी ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगी, जिसमें कि आपका फीस पेमेंट होगा, ठीक है। और फीस मैंने बता दी है पिछले वीडियो में। और इकतीस अक्टूबर को आपका रहेगा last day to respond to query round one, ठीक है, ये रहेगा इकतीस अक्टूबर तक। फिर आ जाएगी फर्स्ट नवंबर को आपका सीट एलोकेशन सेकंड आ जाएगा, ठीक है, seat allocation second. Second नवंबर से थर्ड नवंबर तक आपका ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगी सेकंड सेकंड राउंड की, ठीक है। उसी में डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, वेरिफिकेशन वगैरह जो कुछ हो, वेरिफिकेशन तो हो ही जाएगा पहले, इसमें पेमेंट और डॉक्यूमेंट्स जो होंगे वो अपलोड करना होंगे, ठीक है। और आपकी जो पाँच नवंबर है उसको राउंड राउंड सेकंड का last day to respond to query, ठीक है, मतलब लास्ट दिन होगा पाँच नवंबर, मतलब तुम अपनी किसी क्वेरी को मतलब कुछ जैसे कि आपको कोई हो प्रॉब्लम वगैरह, जैसे कि आप अपनी अपनी टेंशन को, जैसे कि आपको अच्छा ही लग रहा कोई भी उसमें ब्रांच, ठीक है, तो उसको मतलब सेटिस्फेक्शन की वगैरह से कुछ होता है वो करना होगा आपको, वो सब कुछ वहीं पे मेंशन होगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। और आप देखिएगा दो नवंबर से पाँच नवंबर के बीच initial initiation of withdrawal of seat, exit from seat allocation process round two. देखो दो से पाँच तारीख के बीच आप सीट एलोकेशन सेकंड राउंड हो उससे आप एग्जिट हो सकते हैं, ठीक है, एग्जिट हो सकते हैं। अब छः नवंबर को आपको सेकंड राउंड का रिजल्ट वो मिल जाएगा, सेकंड राउंड का आ जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिल रहा है। और सात नवंबर से आठ नवंबर तक आपकी ऑनलाइन रिपोर्टिंग होनी है और इसका लास्ट डे रिस्पॉन्ड का है nine November, ninth of November, ठीक है। और देख लेते हैं सात से सेवन से नाइन नाइन नवंबर तक आपका थर्ड राउंड का एग्जिट करने का टाइम है, ठीक है, थर्ड राउंड का एग्जिट करने का टाइम है। और सीट एलोकेशन फोर्थ आ जाएगा आपका टेंथ ऑफ नवंबर को, ठीक है। और देख लीजिएगा इसकी फोर्थ राउंड की ऑनलाइन रिपोर्टिंग आपकी ग्यारह से बारह तारीख में होनी है, ठीक है। और ये क्या रहा, last day to respond round four, ये आपका कब है, थर्टीन नवंबर को। और देख लीजिएगा आप फोर्थ राउंड से एग्जिट कर सकते हैं ग्यारह से तेरह तारीख के बीच में, ठीक है। और फिफ्थ सीट एलोकेशन आपका फिफ्थ राउंड कब स्टार्ट, कब कब डिस्प्ले होगा उसका वो रिजल्ट, वो फोर्टीन नवंबर को।
ठीक है। ऐसे ही इसकी फिफ्थ राउंड की जो ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगी वो पंद्रह से सोलह तारीख के बीच में होगी नवंबर के। और fifth last day to respond to query round five की कब होगी ये, ये आप देख लें सत्रह नवंबर को होगा, ठीक है। और फिफ्थ राउंड से आप एग्जिट करेंगे वो उस, उसका टाइम है, उसकी डेट है पंद्रह से सत्रह नवंबर, ठीक है, एग्जिट करने की। Notification of the decision on seat confirmation on round five, मतलब आपकी सीट मिली है या ना मिली उसका नोटिस का कंफर्मे-, कंफर्मेशन किया जाएगा, नोटिस के जरिए आपका कंफर्मेशन किया जाएगा सत्रह नवंबर को, ठीक है। और नवंबर सत्रह से अठारह इंटीमेशन withdraw seat exit from the process इतना इतना ऑप्शन, मतलब सत्रह से अठारह तारीख के बीच में भी आप फिफ्थ राउंड में जो आपको विड्रॉल कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> और अठारह तारीख को आपको लास्ट राउंड यानी कि सिक्स राउंड का मतलब जो सीट एलोकेशन डिस्प्ले होगा आपका रिजल्ट। और आपकी उन्नीस तारीख को रिपोर्टिंग होनी है। Last day to respond to query round six की आपकी कब है, राउंड सिक्स का मतलब बीस नवंबर को। और देख लीजिएगा बीस से चौबीस नवंबर के बीच में आपको admission process, document verification for acceptance of seat और withdrawal of seat of by physical mode at admitting allotted institute only round six for NIT plus system in case situation does not permit the physical presence of candidate at the at admitting institute the above process will be done online. ठीक है, अब हम बात कर लें थोड़ी इसकी, sorry, document verification, resolution of query, response to JoSAA registration process is mandatory for any qualified candidate interested in joining the process of registration require candidate to confirm a few basic gender, state code, eligibility, nationality and provide their contact detail. कुछ नहीं बकवास, चलो ये देख लीजिएगा आप, ज़्यादा वो कुछ नहीं है इसमें, मेन चीज़ वही थी जो मैंने ऊपर बता दी है, ठीक है। और सिक्स राउंड के बाद आपका क्या स्टार्ट हो जाएगा, सिक्स राउंड के बाद अपना सी सेप स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सी सेप क्या होगा, सी सेप आप काउंसलिंग कराएंगे सी सेप में, तो सबसे पहले आपको उसमें पेमेंट करना होगा पैंतीस हज़ार का लगभग, ठीक है, सी सेप में, तब जाके आप उसको उस, उस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अ, अगर आपको, अ, माना कि JOSAA में कोई अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा है ठीक है। अगर आपको JOSAA में कोई अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा है तो आप सी सेम में काउंसलिंग करा सकते हैं, ठीक है। सी सेम में आपको चांस है कि मिल जाए कॉलेज। और कुछ बच्चे वो होते हैं जिसकी गलती हो जाती है JOSAA में, तो वो बच्चे ज़रूर सी सेप कराएं, जिससे कि उनका दो दो हज़ार इक्कीस में एडमिशन किसी बीटेक अच्छे कॉलेज में मिल जाए, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।